तो चुछब है जो चोटा से कंसेट लेते हैं वो टेंस के हवाले से हैं यह एक तो वेरी ट्रेडिशनल आप पढ़ते हो कि टेंस का मतलब जमाना जमाने तीन हैं उपना पर चार उसके आप्स इसे बंदते हैं 12 एक और किसी कि बात करूं तो हम किसी और एंगल से भी इसको देखते हैं देखते हैं आपको समझाएगी कर नहीं आएगी मैं कोशिक करता हूं कि अगर प्रेजेंट है पास्ट है फ्यूचर है तो इनके चार-चार आपके पार्ट्स होते हैं अब देखते हैं इसाब पार्ट्स इसके क्या चार वो कॉन कॉमस है नंबर एक पर है इंटेफिन है यह नहीं वह चारों तीनों के लिए हम एकर प्रेजेंट का भी प्रेजंट का भी प्रेंट का भी और फूचर का भी और फ्रेक्ट नमबर फोर है फॉर्फेक्ट इनको देखते हैं इनका एक चोटा से concept शायद आपको अगर समझ आगे तो बड़े अची बात है पर्फेक्ट कि इस से आपको questions हाल करना आसान हो जाएंगे यह जो transition के लिए आप जो तगदों करते हैं उसमें भी आपको यह काम आएगी चीज़ अच्छा अगर मैं बात करूं continuous tense की तो इसका concept क्या है यह अगर आपको sentence में इस तरह की चीज़ आ जाती है तो फिर आप कहेंग आसान हो जाएंगे अगर मैं इसका concept क्या है इसका logic क्या है continuous का मतलब यह है कि suppose आपके पास एक time line है कि मैं यहाँ पर present में हूँ यह past आपका यह आपका future सब्सक्राइब कि यह आपके पास एक graph है मैं इससे जब बात करूंगा तो present में ही करूंगा यह तो कहने के वाली बात नहीं है आप किसी पॉइंट से पास्ट के आप काम से रुक गया और तक्ते करके आप यहां तक आगए प्रेसंट और यहां पर आप रुके नहीं है बलके आपने काम जारी रखा यह यह है कंटीनो स्टैंस हमेशा पास्ट से शुरू होगा चाहे वह एक लम्हे के पहले होना शुरूआ हो अब इससे एक लम्ह पहले है तो पास्ट ही तो पास्ट से शुरू हुआ प्रेज़न में आकर अभी भी खतम नहीं जैसे वह सो रहा है तो इसका मतलब कि शायद जब आप बात कोरोगे तो उसके बाद भी वो कुछ लम्मे के लिए शैस होए तो नहीं कि future effect वो जाएगा आइंदा के लिए जाएगा वो तो काम जारी होगा यह आपका है continuous tense जिसमें पास्ट से काम अब खुद आप देखेंगे जज़ करेंगे कि प अब इसके यह concept है कि आप जिसे हुआ आम ने खाहाना खा लिया है हम खाचुके हैं तो perfect का मतलब भी है यह खाचुके थे यह खाए खाचुके होंगे परफेट के concept ही है कि Táपने कोई कामच से शुरू किया यह पास्ट से शुरू किया और आपने present में आकर काम को खतम कर दिय क्योंकि perfection है इसके अंदर, इसके अंदर perfection है, काम की तक्मील है, काम का खत्म होना इससे show होता है, जैसे मैं पढ़ चुका हूँ, मैंने पढ़ लिया है, उसने खाना खा लिया है, जैसे वो खाना खा चुका है, तो यह perfection है इसके अंदर, present में आप आपने काम खत्म कर लिया, अ आगे नहीं चल में यह आपका था और जिन यह दों है कुझ एक और पहीं कंटिनृंस भी है यह इसके एक काम मुकमल हुआ है एक काम मुकमल हुआ और फिर जारी भी है इसका मतलब यह है कि आप ने पास्ट श्रूर काम किरूई और यहां तक आगे तो यह होगा परफेक्ट लेकिन यहां तक कुछ आपने यह कहा कि कुछ टाइम होगा उसको यहां जैसे मैं सुबहों से पढ़ रहा हूँ जब मैं बात करूँगा उस वक्त तो तो मैंने पढ़ लिया लेकिन अभी मेरा काम जारी है काम खतम नहीं हुआ काम खत्म नहीं हुआ लेहाजा मैंने पास्ट से शुरू किया प्रेस्ट में आकर मैंने परफेक्शन तो की लेकिन यहां तक आने के बाद अभी भी मैं इसी कंडिशन में हूँ के मैं काम को भी किया रहा हूँ तो यह दोनों का कंबनेशन जो है यह आपका परफेक्शन तेंस है जिसमें काम पास्ट से शुरू होकर प्रेस्ट में आने के बाद भी उसका कुछ हिस्सा बाकी हो और और काम जारी हो उसे हम कहते हैं परफेक्शन तेंस अब तीनों को तो अपने डिस्टेस्ट अब आगा है एन-डेफिनेटड इंस इंडेफिनेट जब इन तीनों में से किसी की इप इंडिकेशन इसके अंदर नले कोई आपका है कोई इसा क्लू न गillिसके अंडर कि जिसे पता चलहीट है कंडेशन है यह परफेक्शन है या प्रशशन कांडेशन मिले कोई पता नहीं चलदा क्या है तो आपका है इंडेफिनित हैं जैसे नाम से जाहर है कि मालुम नहीं कोई किंफिर्मिशन नहीं नहीं है इंडेफिनिट है कि डेफनेट का उलट है इंडेफनेटिस में कोई आप नहीं कहा सकते शोर्टी के साथ कि यह काम खत्म हुआ या जारी है जैसे वह पढ़ते हैं पढ़ते सपोज अब लीच पढ़ते हैं से जाहर उटता है कि ना तो इसमें लग रहा है कि यह परफेक्शन है ना इसमें प्यो से ही अलग है तो इसका मतलब यह होता है यह पास्ट में भी जया था अब भी जा रहा है ओर इंडाभी जाएगा तो यह है तीनों को कबर करता है लहादा इसलिए इसकी कोई fixation नहीं है इसलिए मिलसों करते हैं indefinite tense जैसे कि आप example से इसको प्रूफ कर सकते हैं यह चोटा सा मेरेजम में आगया concept कि मैं शायद tense को इस तरह से भी आप दिलता सकते हैं तो शायद कुछ चीज आपके जहिंद में रह जाए तो यह मैं चाहरत दा कि इसका फिलारिटी हो थोड़ी से थैंक यू अलावासरी से